Welcome back to Abhyuday classes UP. तो आज हम जानेंगे वैदिक कालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं या गुण कौन कौन सी है। इस पर आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में अपने चर्चा किया था वैदिक कालीन शिक्षा की या वैदिक शिक्षा की और परिभाषा, उसके संकुचित और व्यापक अर्थ को हमने जाना था क्या होता है। इसकी परिभाषाएँ भी हमने देखी थी डॉक्टर अल्तेकर महोदय के अनुसार, तथा इसके उद्देश्य और आदर्श कौन कौन से थे इस पर भी हमने चर्चा कर लिया है। और ये है हमारा Part2 वीडियो वैदिक कालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं या गुण, जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारा क्वेश्चन बनता है, हमेशा बनता है और इस बार भी बनने की संभावना है। वैदिक कालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं या गुण हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस पर आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार से जाकर Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। एंड वीडियो पसंद आएगी तो लाइक एंड शेयर भी अवश्य करिएगा। और हाँ, अगर आपने पहली Part1 वीडियो नहीं देखी है वैदिक शिक्षा की अर्थ तथा इसके उद्देश्य कौन कौन से हैं, तो मैं लिंक भी दे, दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, एक बार से जाकर उसे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है, देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं औपचारिक शिक्षा का प्रारंभ। सबसे पहला इसमें पॉइंट है, इसकी विशेषताओं में क्या है, औपचारिक शिक्षा का प्रारंभ। वास्तव में गुरुकुल से ही औपचारिक शिक्षा आरंभ होती थी। अब औपचारिक शिक्षा क्या, अनौपचारिक शिक्षा क्या है, ये सभी हमने पिछली वीडियो में भी शॉर्ट में समझा था। और औपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा तथा निरौपचारिक शिक्षा जो शिक्षा के प्रकार हैं, तीन प्रकार हैं, ठीक है, या शिक्षा की इन्हें संस्थाएं भी कहते हैं। तो इस पर हमने शिक्षा वाले वीडियो में चर्चा कर लिया। आप उसे भी अगर शिक्षा आपको जानना है क्या होता है तो उसे आप भी, उसे भी आप जाकर एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने समझा था गुरुकुल से ही औपचारिक शिक्षा आरंभ होती थी। कविवर रविंद्र का कथन है, भारतीय संस्कृति का निर्माण नगरों में नहीं बल्कि वन प्रांतीय आश्रमों में हुआ था। ये किसका कथन है? कविवर रविंद्र जी का। उपनयन संस्कार के पश्चात गुरुकुल शिक्षा आरंभ होती थी और उस समय गुरुकुल में रहने वाले विद्यार्थियों को अंतेवासीन अथवा गुरुकुलवासी कहा जाता था। यही बालक की शिक्षा पूर्ण होती थी, ठीक है। यानी कि वैदिक कालीन शिक्षा लेने से पहले जब हम गुरुकुल में बालक जाते थे तो सबसे पहले क्या होता था, उनका उपनयन संस्कार किया जाता था। एंड उपसंपदा संस्कार और हमारा पवज्जा संस्कार किसमें होता था, बौद्ध धर्म या बौद्ध शिक्षा में होता था, ठीक है। उसको भी हमने ऑलरेडी चैनल पर उस पर भी चर्चा कर लिया है, उसको भी आप एक बार देखना चाहते हैं देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं अब दूसरा पॉइंट हमारा है गुरुकुल का सौम्य वातावरण। ये हमारा दूसरा विशेषता है या गुण है वैदिक शिक्षा की। सामान्यतः गुरुकुल प्राकृतिक सौंदर्य से युक्त, जनपदीय कोलाहल से दूर प्रकृति के सुरम्य कक्ष में स्थित होते थे, किंतु वे किसी गांव अथवा नगर के समीप अवश्य होते थे, जिससे कि उसमें रहने वाले छात्रों की सामान्य आवश्यकताएं आसानी से पूरी हो सकें। गुरुकुलों का वातावरण इतना शुद्ध होता था कि छात्रों को सुंदर प्राकृतिक छटा के मध्य आध्यात्मिक और जीवन उपयोगी शिक्षा प्रदान की जाती थी। यानी कि कोलाहल से दूर, यानी कि जहाँ पे हलचल होता था, हलचल वाले स्थान से दूर क्या होता था, गुरुकुल होता था, जहाँ पे बच्चों को शिक्षा दी जाती थी, बालकों को। अब देखते हैं थर्ड पॉइंट हमारा ब्रह्मचर्य का पालन। गुरुकुल की एक अन्य विशेषता यह थी कि वहाँ रहने वाले समस्त विद्यार्थियों को ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना होता था। गुरुकुलों में ब्रह्मचारियों को छोड़कर किसी अन्य का को प्रवेश की आज्ञा बिल्कुल भी नहीं थी। ओके, यानी कि जो उसमें गुरुकुल में रहते थे शिक्षार्थी, शिक्षा ग्रहण करने के लिए उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था। उसके अलावा किसी और का गुरुकुल में प्रवेश वर्जित था। अब फोर्थ पॉइंट हमारा है शिक्षण काल। गुरुकुल का शिक्षण काल सामान्य रूप से बारह वर्ष का होता था, परंतु कुछ विद्यार्थी बारह वर्ष से अधिक समय तक गुरुकुल में अध्ययन करते थे। ठीक है, पांचवा पॉइंट हमारा वेशभूषा। गुरुकुलों में रहने वाले छात्रों की वेशभूषा भी निश्चित थी। शरीर के ऊपरी भाग को वस्त्र के रूप में मृगचर्म का उपयोग किया जाता था। मृग चर्म का उपयोग किया जाता था। ठीक है, इसे ध्यान में रखेंगे। अधिकतर यह देखा जाता था कि ब्राह्मण नर हिरण, क्षत्रिय धब्बेदार हिरण की खाल का वस्त्र पहनते थे। वैश्य बकरे की खाल का उपयोग शरीर के ऊपरी भाग को ढकने के लिए करते थे और शरीर के निचले भाग को ढकने हेतु ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य क्रमशः रेशम और उनके बने वस्त्रों का प्रयोग करते थे। इसके साथ ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य क्रमशः मूंज, तात और शन से बनी मेखला की भी धारण करते थे। इस प्रकार का वैदिक कालीन शिक्षा में, वैदिक शिक्षा में इस प्रकार का वेशभूषा हुआ करता था। अब देखते हैं छठा पॉइंट है हमारा पिता पुत्र तुल्य गुरु शिष्य संबंध। यानी कि इस पॉइंट पे हमने ऑलरेडी अपने पिछले वीडियोस में भी चर्चा कर लिया कि प्राचीन समय में क्या होता था। प्राचीन समय में जब प्राचीन काल में शिक्षा दी जाती थी उस समय जो था गुरु शिष्य के मध्य बहुत ही मधुर संबंध होते थे। गुरु जो था वो शिष्य को अपने पुत्र के समान, पुत्र की भांति प्रेम करता था और जो शिष्य था गुरु को अपने पिता के समान आदर, सम्मान और सत्कार करता था। इस समय के भांति बिल्कुल भी नहीं था कि अगर गुरु अपने बच्चे को या शिष्य को कोई टीचर कुछ बोल देता है तो वो जो स्टूडेंट होता है वो क्या करता है, अगले दिन उसको गाली दे देता है या मारने चला जाता है, कुछ दोस्तों को इकट्ठा करके आक्रमण करने उस पर चला जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। इतना मधुर संबंध स्थापित रहते थे उन लोगों के मध्य, इतना अच्छा संबंध होता था। तो यही इसमें इसकी विशेषता है जो प्राचीन समय की शिक्षा की या वैदिक कालीन शिक्षा की ये बहुत ही अच्छी विशेषता है जो कि आज के समय में भी होनी चाहिए। ठीक है, होनी चाहिए कि नहीं ये आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। देखते हैं इसे, मेरे हिसाब से तो होनी चाहिए। गुरुकुल में गुरु शिष्य संबंध पिता और पुत्र के समान होता था। जिस तरह पिता अपना धन आदि पुत्र को समर्पित कर देता था, उसी तरह गुरु भी अपना संपूर्ण ज्ञान और तप शिष्यों को समर्पित कर देता था। वह सभी शिष्यों के प्रति उदारता पूर्वक व्यवहार करता था और उनका हर तरह से ध्यान रखता था। गुरु के प्रति शिष्यों की असीम आस्था थी। शिष्य प्रातःकाल उठकर अपने गुरु का चरण स्पर्श करते थे और उनके स्नान पूजा आदि की व्यवस्था करते थे। वे गुरुकुल की गायों को चराते और गुरु के लिए भिक्षा मांग कर लाते थे और गुरु के खेतों में कार्य करते थे। वे गुरु के गृह गृह के गृहस्थी के छोटे छोटे कार्यों को संपन्न करते थे। उसे गुरु की आग सदैव जलाए रखनी होती थी। वे गुरु की प्रत्येक आज्ञा का पालन भी करते थे और उन्हें गुरु देव आदि शब्दों से संबोधित करते थे। क्या कहते थे? गुरु को अपने गुरुदेव कहते थे। गुरु को ब्रह्मा, विष्णु, देव, महेश्वर, परब्रह्म आदि का गरिमापूर्ण स्थान प्रदान किया जाता था। ठीक है, तो इस प्रकार यानी कि उस समय में और क्या होता था कि जो गुरु थे उनके उठने से पहले ही, पूर्व ही शिष्य उनके सारे व्यवस्था कर देता था, उनके स्नान आदि का, खाने पीने का, सब चीज़ का व्यवस्था कर दिया रहता था। गुरु भी अपने शिष्य को पुत्रवत मानता था, जैसा कि अभी मैंने आगे आपको बताया, और वह उसका मानस पिता होता था। वह छात्रों के रहन सहन, पालन पोषण की व्यवस्था करता था, शिष्यों के स्वास्थ्य और उसके चरित्र के विकास का ध्यान रखता था। शिष्य के बीमार होने पर पिता के समान उसकी सेवा करता था और शिष्यों के सुख दुख को अपना सुख दुख समझता था। वह शिष्यों की समस्याओं का समाधान करता था तथा अध्यापन और ज्ञान में वृद्धि के हेतु प्रयास करता था। छात्रों की जिज्ञासा को शांत करने, शिष्यों के प्रश्न का संतोषजनक उत्तर देने, छात्रों में आदर्श गुणों का विकास करने, उन्हें भावी जीवन के लिए तैयार करने और उनके सर्वांगीण विकास करने में गुरु हमेशा क्या होता था, सदैव ही तत्पर होता था। कभी भी अपने कर्तव्यों से, कर्मों से पीछे नहीं हटता था। वो तत्पर रहता था अपने शिष्यों के प्रति सदैव ही। हमेशा उनका चारित्रिक विकास उन्हीं के हाथ में था। गुरु के विकास में ही मानसिक हर तरह का सर्वांगीण विकास करता था। अब देखते हैं हमारा सातवां पॉइंट, गुरुकुलों की स्वायत्तता। गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था बाह्य नियंत्रण से पूरी तरह मुक्त थी। राजा अथवा राजसत्ता का गुरुकुलों पर किसी तरह का कोई नियंत्रण नहीं होता था। यद्यपि राजा महाराजा राजा महाराजा गुरुकुलों को आर्थिक सहायता दान करते थे, परंतु उनके नियम कानून आदि गुरुकुलों पर लागू नहीं होते थे। गुरु गुरुकुलों की व्यवस्था हेतु पूर्ण रूपेण स्वतंत्र थे। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा निःशुल्क शिक्षा। गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था निःशुल्क थी। यह अवश्य था कि शिक्षा प्राप्त करने के पश्चात गुरु दक्षिणा के रूप में उसे जो देना होता था वो स्वेच्छा से दिया जाता था या देता था, ठीक है। अगला है नाइन्थ पॉइंट हमारा शिक्षा का व्यवहारिक स्वरूप। वास्तव में गुरुकुल शिक्षा पुस्तकीय न होकर व्यवहारिक थी। इसमें विद्यार्थी को पूर्ण जीवन के हेतु तैयार किया जाता था। गुरुकुलों में प्रदान की जाने वाली शिक्षा भावी जीवन के लिए उपयोगी होती थी। गुरुकुल शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य सभी विषयों का साधारण ज्ञान प्रदान करने के बाद उसे विभिन्न विषयों का विशेषज्ञ बनाया जाता था, ठीक है। दसवां पॉइंट है धार्मिकता को महत्व। गुरुकुल शिक्षा में धार्मिक तत्वों की प्रधानता थी, क्योंकि शिक्षा की विभिन्न क्रियाओं में धर्म के क्रियात्मक स्वरूप पर विशेष बल दिया जाता था, यानी कि धार्मिक भावना को विशेष महत्व दिया जाता था गुरुकुल प्रणाली की शिक्षा व्यवस्था में। गुरुकुल में धार्मिक तत्व जैसे प्रार्थना, संध्या एवं वेद ग्रंथ और पूजा आदि से परिपूर्ण होते थे। अन्य विषयों की शिक्षा में भी धार्मिकता का समावेश होता था। टी एन सिक्वेरा का मत है, इन्होंने कहा है कि गुरुकुल एक धार्मिक संस्था के तुल्य होता था और वहाँ उसे यह बताया जाता था कि कैसे अपने जीवन का उपयोग करना है या करें। नेक्स्ट पॉइंट है चरित्र एवं व्यक्तित्व के विकास पर बल। जैसा कि हमने इसके उद्देश्य या आदर्श में भी इस पर चर्चा किया था, इस पॉइंट पे चरित्र एवं व्यक्तित्व के विकास पर विशेष बल दिया जाता था इसमें वैदिक कालीन या प्राचीन शिक्षा व्यवस्था में। गुरुकुल शिक्षा चरित्र एवं व्यक्तित्व के विकास पर बल देती थी। छात्र ब्रह्म मुहूर्त में जग जाते थे, सत्य बोलते थे, आत्मसंयम का जीवन व्यतीत करते थे और अपने अंदर चारित्रिक गुणों का भी विकास करते थे। उस समय की शिक्षा व्यवस्था में चरित्र उत्तम चरित्र उत्तम करने हेतु या चरित्र उत्तम होती थी उसके लिए उसके विकास पर बल दिया जाता था, व्यक्तित्व के विकास पर बल दिया जाता था, ठीक है। और धार्मिक या आध्यात्मिक विकास पर भी बल दिया जाता था।
शिष्य क्या होते थे? ब्रह्मचर्य का पालन करते थे, अपने गुरु की, गुरु का कहा मानते थे, सदा सत्य बोलते थे। और आज के समय में क्या है? आज के समय में अगर पाँच मिनट लेट पहुँचते हैं, असेंबली में नहीं जाते हैं तो कोई बहाना बनाते हैं, झूठ ही बोल देते हैं, मैम ये हो गया था रास्ते में, ट्रैफिक थी, ये वो, तो इस प्रकार नहीं था, हमेशा सत्य ही बोलते थे, ठीक है। और ये अब बारहवां पॉइंट है हमारा भिक्षावृत्ति की प्रथा। इसको देखते हैं। गुरुकुल शिक्षा की एक अन्य विशेषता भिक्षावृत्ति की प्रथा थी। गुरुकुल में शिक्षा प्राप्त करने वाले प्रत्येक विद्यार्थी का यह धर्म होता था कि वह भिक्षा मांगे। इस भिक्षा से ही गुरु और शिष्य दोनों का भरण पोषण होता था। तो भिक्षावृत्ति की प्रथा थी, भिक्षा से ही क्या करते थे, अपना पेट भरते थे, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा दैनिक दिनचर्या को महत्व। गुरुकुल में दैनिक दिनचर्या का विशेष महत्व था। सूर्योदय से पूर्व ही विद्यार्थी जग जाते थे और रात्रि के समय तक क्रियाकलाप कठोर नियमों की श्रृंखला में बंधे हुए चलते थे, ठीक है। उन्हें समस्त नियमों का कठोरतापूर्वक पालन करना होता था और ये नियम उनके जीवन का अंग बन जाते थे। सेवा और श्रम का विशेष महत्व दिया जाता था। बिना गुरुकुल, जैसा कि अभी हमने आगे समझा था, गुरुकुल में क्या करते थे, शिष्य अपने गुरु की सेवा करते थे, एक पिता की भांति उनके लिए सारे कार्य करते थे। यहाँ तक कि भिक्षा भी वो गुरु गुरु के लिए शिष्य ही मांग के लाते थे, ठीक है। अभी हमने जस्ट ऊपर समझा था कि शिक्षा प्राप्त करने वाले प्रत्येक विद्यार्थी का धर्म होता था कि वह भिक्षा मांगे और इसी भिक्षा से गुरु शिष्य दोनों का भरण पोषण होता था। तो सेवा और श्रम को विशेष महत्व दिया जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मौखिक शिक्षण विधि। ये देखते हैं, गुरुकुल में वेद, धर्मशास्त्र, साहित्य आदि की समुचित शिक्षा प्रदान की जाती थी। गुरुकुलों की शिक्षा मौखिक होती थी, ठीक है। इसमें मौखिक शिक्षा प्रदान की जाती थी और चिंतन मनन आदि पर अधिक बल दिया जाता था। वाद विवाद, चिंतन मनन, तर्क आदि पर अधिक बल दिया जाता था। इस समय में विद्यार्थियों को ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद आदि चारों संहिताओं के मंत्रों को याद करना होता था और शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, छंद, निरुक्त, तर्क विज्ञान आदि विषयों का भी अध्ययन करना होता था। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आदर्श दंड व्यवस्था। गुरुकुल में शारीरिक दंड का निषेध था। आवश्यकता पड़ने पर छात्रों की शुद्धि के लिए दंड स्वरूप उद्दालक व्रत कराया जाता था, ठीक है। अगला और आखिरी पॉइंट है हमारा लास्ट पॉइंट, परीक्षा प्रणाली। वो कैसी होती थी? गुरुकुल में सतत और संचयी मूल्यांकन गुरु के द्वारा किया जाता था। औपचारिक परीक्षा का कोई भी प्रावधान नहीं था। प्राविधान नहीं, यहाँ पे प्रावधान होगा, इसे आप सही कर लीजिएगा। सो आज की वीडियो में हमने समझा गुरुकुल जो हमारी थी उसकी शिक्षा प्रणाली कैसी थी, वैदिक शिक्षा की क्या विशेषताएं या गुण थी। पिछले वीडियोज़ में हमने इसके उद्देश्य, आदर्श, अर्थ आदि को ऑलरेडी समझ रखा है। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार से जाकर Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब अवश्य कर दे और वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक प्लीज़ कर दीजिएगा और शेयर भी अवश्य कर दीजिएगा। Okay, thank you.